नमस्कार दोस्तों मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल MB Speaks पे आप सभी लोगों का स्वागत है इस समय वारणची की ग्यानवापी मस्जीद में नमाज के लिए लोगों का पॉस्टना शुरू हो गया है आजुमा है और जुमे की नमाज भुनी है वहाँ ग्यानवापी मस्जीद के गेट नमर चार से ही लोगों को बारे बारी से एंट्री दिलवाई जा रही है और फीड को देखते हुए सड़क के दोनों तरफ 50-50 मीटर के दायरे में प पहले अंजुवन इंतिजामिया मस्जिद कमेटी ने नमाजियों से अपील किये कि वे ज्यादा संख्या में ग्यानवापी मस्जिद में ना आए जुमे का दिन है घर से ही वुजु करके आए और कोशिश करें कि अपने महलों की मस्जिदों में ही नमाज अदा करें मैं अलट है अलट क्या काफी अलट है ज्यानवापी परसर के आसपास के जो इलागे हैं वहाँ पे पेशी के जवन प्यारत हैं परशासर ने हजार जार लिटर के दो ड्रम पानी के करीब पचास लोटे भी इंतिजाम करवा दियें वहाँ पे ताकि बुजु में दिक्कत ना आ अनुसार ज्यानवापी मस्जिद में ज्यादा जी ज्यादा साथ सो लोग ही नमाज अदा कर सकते हैं पिछले जुम्हे को मस्जिद कमीटी की अपील के बाव काफी संग्या में नमाजियों की भीड़वाई कट्टी हो गई थी जिसके बाद पुलिस ने लोगों को लटा द में हैं उनसे जुड़े हो हैं बराबर और अपील की जा रही है कि किसी भी अपवापे ध्यान न दिया जाए कानून और व्यवस्ता बनाए रखने में पुलिस का सयोग करें मीडिया भी और दुसरे लोग भी इधर वारणाशी विश्यो वैदिक सनातंद संग के परमुक ज कि अन्जुमन इंतिजामिया मस्जिद कमेटी और उसके फालोवर्स मंदिर को नुक्सान पचा रहे हैं यह प्लेस अफ़र्षिप एक्ट उन्नीस से क्यानमे की धरातीन का सीदे सीदे लोंगन है अजित अंदर सिंग विसे ने कहाए कि प्लाट नंबर 931 में काशी विश्य का मंदिर है लहाजा यहां की शुरक्षा होनी चाहिए और पुलिस और प्रसाशन इस में ख्याल रखे हुए है आप में साथ बने रहे हैं दोस्तों मैं आपको मस्जिद में जो नमाज आदा की जा रही है उसके बाद की ख़बर से भी अपडेट करूंगी फिलाल इतना ही आप अपना और अपनों का ख्याल लखिए जय हिन जय भारत